जो हमको advanced maths सिखाई जाती है स्कूल्स के अंदर, क्या उसका real life के अंदर कोई यूज़ होता है? बिल्कुल होता है। real life के अंदर बहुत जगह पे होता है, बस आपको पता नहीं होता उसका यूज़ हो रहा होता है। जैसे अगर आप कैमरा ही देख रहे हो ना, ये जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है, इसके अंदर ये जो कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है जीरो वन जीरो वन के अंदर कर रहा है, इसके अंदर भी कैलकुलेशन होके आपको ये वीडियो मिल पा रही है। कलर में थोड़े से चेंजेस करते हैं ना, वो भी इसी चक्कर में हो रहा है। ये लाइट चल रही है ना, इसके पीछे भी मैथ्स है। अब आप कहोगे भाई ये मैथ्स का तो मुझे लेना देना तो कुछ है नहीं। देखो अभी आप मान के चलते हैं आप टेंथ क्लास में हो, फ्यूचर में आप मान के चलते हैं एयरफोर्स में चले जाते हो, तो एयरफोर्स में आप अगर प्लेन चला रहे हो ना, वहां पे भी ट्रिग्नोमेट्री यूज हो रही है। अगर क्रिकेट खेलते हो ना, क्रिकेट के अंदर 45 डिग्री पे अगर आप छक्का मारोगे तो सबसे लंबा जाएगा, आपको पता है? नहीं पता तो मैथ्स को पढ़ो, ट्रिग्नोमेट्री में चीज बताई गई है। तो ये सारी चीजें हमको पढ़ाई गई है, बस उस चीज को हम ढंग से अप्लाई नहीं कर पा रहे। तो मैथ्स आपके अराउंड ही है, अगर आपने ढंग से मैथ्स की पढ़ाई करी होगी तो आप ढंग से चीज़ों को अप्लाई कर पाओगे। और अगर आप ऐसी फील्ड्स में जाते हो जहाँ पे मैथ्स का यूज होगा तो आप नेक्स्ट लेवल जा सकते हो। जैसे स्पेसशिप की बात करके चलते हैं, तो स्पेसशिप के अंदर जो भी स्पेस पे आप रॉकेट लेके जा रहे हो उसके पीछे सारी मैथ्स की कैलकुलेशन हो रही है। अब इसके पीछे कंप्यूटर काम कर रहे हैं, लॉजिकल बात, आपको मैथ्स सीख वहां पे करनी नहीं पड़ रही। पर अभी रिसेंट का एक इंसिडेंट था, वहां पे क्या हुआ, स्पेस में रॉकेट गया, उसके बाद जब वो वापसी आ रहे थे ना तो उनका वो सारा का सारा सिस्टम फेल हो गया, उनके पास में पावर नहीं थी उसको उतारने की, तो उन्होंने मैनुअली उतारा और सब कुछ मैनुअली किया, और वो सारी चीज़ें कैलकुलेट ही हो पा रही थी ना। आप डॉक्टर्स को भी देखोगे ना, डॉक्टर्स फ्लो रेट, मान लो किसी का खून निकल रहा है तो कितनी देर में वो खून निकल के उसका खत्म हो जाएगा, यहाँ पे भी मैथ्स यूज हो रही है, बहुत सारी जगह पे मैथ्स यूज हो रही है, बस आपको पता नहीं है। और जैसे ही आप लाइफ में ग्रो करोगे तो आपको पता लगेगा। अब जब मैंने बता दिया ना तो आप देखोगे कि आपके आसपास बहुत सारी चीज़ों की मैथ्स है, बस आपको पता नहीं लगता। स्टैट्स की अगर हम बात करके चले, बहुत सारे लोग रोते हैं स्टैट्स रिग्रेशन क्यों पढ़ रहे हैं। marketing के अंदर रिग्रेशन का बहुत अच्छा यूज़ है, बहुत अच्छे तरीके से रिग्रेशन यूज़ हो सकता है marketing के अंदर। तो मैथ्स पढ़ लिया करो, मैथ्स बहुत अच्छी चीज़ है।